दोस्तों नमस्कार मेरा नाम संजे मग्गू है और मौझूद है देश रोजाना के डिश्टल मीडिया मंच पर हर्याना विधान सभाज चुनाव के लिए टिक्टों को लेकर लगातार टक्टकी लगी हुई है वो नेता जिनको चुनाव लड़ने की इच्छा है जो चुनाव लड़ना चाहते हैं वो ये देख रहे हैं कि आखिर टिकट की बात कैसे बनेगी तो राजनीतिक दलों के लिए ये एक तरह से कसोटी पर कसने के लिए तमाम प्रकार के यतन प्रयतन है कि कौन से कैंडिडेट को उतारा जाए जिससे की चुनावी वैतरनी पार होने की गारंटी हो राजनीतिक दलों के लिए मुख्या ये है कि कतारें तो लंबी हैं लेकिन ऐसे कौन से नेता को वो अपना चेहरा बना करके भेजें जो कि उनको विधान सभा तक पहुचाने में काम्याब हो मैं आपसे लगातार कई जिलों पर चर्चा कर चुका हूँ हलाकि तमाम आपको दिखते होंगे कि पैनलिस्ट लोग जो हैं या सोशल मीडिया पर अपनी बात अखने वाले लोग हैं आपको 90-90 सीटों की एक साथ जानकारी दे रहे होंगे लेकिन जब तक पार्टियों की P.A.C. की बैठक भी नहीं हुई तब तक किसी बात की इस प्रकार की चर्चा करना बेमानी समझी जाती है हलाकि आप अगर देखें तो तमाम सोशल मीडिया वेब साइट्स पर भारती जनता पार्टि के प्रत्याशियों के तौर पर विधायकों के नाम नमबर एक पर दिये जा रहे हैं लेकिन दूसरी तरफ वही भारती जनता पार्टि है जिसमें ये का जा रहा है कि विधायक और मंत्रियों के 50-60% तक टिकट काटे जा रहे हैं अगर 50-60% टिकट कटने हैं तो इसका मदलब 20-25 टिकट कर सकते हैं मैंने आपको पिसले दिनों गुरुगराम के बारे में बताया था कि फरिदाबाद में 5 का 5 कौन सा हो सकता है और आज के वीडियो में आपसे बात करूँगा कि पलवल की 4 विधान सभा सीटें हलांकि पलवल में 3 आती हैं लेकिन मैंने कई वीडियोज में आपसे काया कि प्रथला को मैं रूरल मानते हुए हमेशा पलवल में जोड़कर चलता हूँ तो पलवल की चार विधानसभा सीटें पलवल, हतीन, होडल और प्रथला इन चार विधानसभा सीटों पर ऐसे कौन से चार महारती हो सकते हैं बाजपा और कॉंग्रेश के जिन से किसी चमतकार की उम्मीद दिखाई दे और आपसे इसी बात को लेकर के मैं चर्चा में हूँ इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे मैं एक बात जरूर बताऊंगा कि आज हर्याना के अंदर तमाम राजनीतिक सर्वे तमाम राजनीतिक जो एनलाइस करने वाले लोग हैं वो यह कहना चाहेंगे कि भारती जनता पार्टी की एंटी इंकम्बेंसी है तमाम political analyze आपको बताते दिखेंगे कि हर्याना में भाजपा की हवा खराब है लेकिन इसके बावजूद अगर आप देखें तो भारती जंता पार्टी को अपने प्रत्याशी तै करने में पूरा AD चोटी का जोर लगाना पड़ रहा है आप ये मान करके चलें कि भारती जंता पार्टी की एक एक सीट पर दो दो चार चार पांच पांच आठ आठ दस दस तक लोगों के नाम है लेकिन अगर कॉंग्रेस की बात करें तो कॉंग्रेस काफी हद तक अपने चेहरे लगवग लगवग तै करती जा रही है और कुछ ऐसी स्थिती लगवग पलवल की है अगर मैं आपसे पलवल जिले की बात करूँ तो पलवल जिले की प्रथला सहीत चार विधानसभा सीटों पर जो कॉंग्रेस के चेहरे हो सकते हैं जिन पर लगवग लगवग महर लग चुकी हुई है उन नामों के अंदर अगर होडल विधानसभा की बात करें तो होडल में कॉंग्रेस के परदेश अद्यक्ष चौदरी उधायभान का नाम कॉंग्रेस प्रत्याशी के तोर पर तै है यहां किसी दूसरे नाम की चर्चा भी नहीं है और इतना ही नहीं जब कॉंग्रेस के लोगों ने अपने आवेदन किये थे उसमें भी उधैभान जी के सामने केवल एक ही कैंडिडेट और था वो भी तूसरे विधानसभा चेतर का अगर मैं आपसे पलवल की बात करूँ तो पलवल के अंदर करंसिंग दलाल का नाम बतोर कॉंग्रेस केंडिडेट तै है यहां पर कोई और केंडिडेट दिखाई नहीं पड़ता हलाकि यहां भी जो नाम जो आवेदन किये थे उनमें केवल तीन लोग थे लेकिन यहां करंसिंग दलाल का नाम लगवग तै है अगर अगला नाम का आपसे काऊं तो हतीन विधान सबाचेतर हतीन विधान सबाचेतर में कॉंग्रेस से 20 लोगों ने टिकेट के लिए आवेदन किया था लेकिन हतीन विदान सभा कि अगर मैं आपसे बात करूँ तो कॉंग्रेस केंडिडेट के लिए यहाँ पर मुहम्मद इस्राइल का नाम लगभग तै है कोई और नाम नहीं है हलांकि 20 आविदन के बाद में यहाँ पर चौधरी हर्शकुमार भी चले गई चौधरी हर्शकुमार भी कॉंग्रेस जोईन की लेकिन जो नाम की बात आती है तो वो नाम तै है मुहम्मद इस्राइल का अगर मैं आपसे प्रतला की बात करूँ तो प्रतला विदान सभा में भी 20 लोगों ने टिकट के लिए आविदन किया कितने ही बाते हों कितना ही एफेंट बट हो लेकिन लगता ऐसा है कि प्रतला के लिए रगवीर सिंग तेवतिया का नाम जो यहां के पूर विधायक है लगवक तै है अब अगर आपसे मैं बात करूँ भारती जनता पार्टी की तो भारती जनता पार्टी के अंदर हर एक विधान सभा सीटों पर 5-5-6-6-8-8 तक लोगों के नाम है चाहे वो हथीन है, चाहे वो होडल है, चाहे वो पलवल है, चाहे वो पृतला है और अगर भारती जंता पार्टी की बात करूँ तो मैं आपको शौर्ट रिशिट बता दूँ कि भारती जंता पार्टी से मैं आपको दो-दो नाम बताऊंगा और आप मान करके चलिएगा कि उन दो में से कोई एक नाम लगवक तैह हो सकता है अगर मैं होडल विदान सभा की बात करूँ तो भारती जंता पार्टी के अंदर हरेंदर रामरतन का नाम बहुत गंभीरता से चल रहा है केंद्र राज्य मंत्री क्रिशनपाल गुजर के भी नजदीक है और उन्होंने 2014, 2019 और अब 2024 2014 में हरेंदर के पिता चौधरी रामरतन को टिकेट मिला था भारती जंता पार्टी का वो चुनाव भार गए थे 2019 के चुनाव में टिकेट मिला नहीं जगदीश नायर को मिला वो जेजेपी छोड़ करके भाजपा में आये थे और भाजपा ने टिकेट दिया था वो चुनाव जीत गए दावेदारी 2019 में भी हरेंदर रामरतन की थी लेकिन बात नहीं बनी थी इस चुनाव में हरेंदर रामरतन का नाम गंभीरतन से लिया जा रहा है अगर दूसरा नाम है तो फिर दूसरा नाम जगदीश नायर जो यहां के पूर मंत्री हैं पूर विधायक है है अचकल विधायक थे उनका नाम भी है एक नाम यहाँ पर और है लेकिन क्योंकि वो पार्टी में नहीं है इसलिए उनके नाम पर गंभीरता से मंथन राजनीतिक लोग कम कर रहे हैं अभी अगर वो कहीं पार्टी में शामिल हों तो फिर बात आएगी कि उनका भी नाम तो वो केंड़ेट है नवीन रोहिला तो होडल विधान सभा के लिए अगर आप जो दो नाम प्रमुक जो भारती जन्ता पार्टी में आजकल हैं वो हैं हरेंदर रामरतन और दूसरे नाम पर है जगदीश नायर अगर मैं आपसे पलवल विधान सभा की बात करूं तो पलवल विधान सभा में यहां पर भी जो प्रमुक नाम है उनमें एक नाम दीपक मंगला का जो पलवल के विधायक हैं दूसरा नाम राजीव कत्याल भारती जन्ता पार्टी के जिलावपाध्यक्ष और तीसरा नाम जो यहां चलता है वो गौरव गौतम का अगर मैं पलवल की बात आपसे करूं कि कि किसका नाम तै हो सकता है हलाकि पलवल के लिए टिकेट का आवेदन करने वाले और बहुत से लोग हैं गूजर समाज से सत्वीर पटेल हैं संजे गूजर हैं इसके लावा राजंदर बैसल गूजर समाज से आएं तो सत्वीर पटेल अगर बात कर चलें कि कि किसका नाम प्रात्मिक्ता पर है तो दीपक मंगला के साथ एक बात चल रही है कि उनके साथ जोड़ा जा रहा है कि उनकी एंटी इंकमबेंसी कहीं है दस साल उनको और सरकार में हो गए पांस साल से विदा पक एक बड़े नेता मुझसे कल टेलिफोनिक बातचीत भी कर रहे थे कि बड़ी संख्याव में लोग बीजेपी छोड़ रहे हैं उसका इंपक्ट भी है अगर मैं अगला नाम आप से लेता हूं तो फिर गौरव गौतम का नाम आप से कहें तो गौरव गौतम के साथ एक फरिदाबाद यह आ जाती है कि लगवग दो केंडिडेट के नाम बड़े गंभीरता से हैं फरिदाबाद के अंदर लोकसभाद इसका इससा पलवल भी है तो उसके बाद फिर यहां पलवल में विचार होगा इस पर सोचना होगा जो मैंने सबीर पटेल का आपको नाम लिय है भारती जन्ता परटी नए चेहरे की तलाश में है तो क्या वो नया चेहरा राजीव कत्याल हो सकते हैं इस पर भी पूरा गंभीर मंथन है तो आप मानें दो नाम में इसमें आपको गंभीरता से कह रहा हूं कि दीपक मंगला और राजीव कत्याल अगर अगली विधान एक सूत्र बता रहे हैं कि जो नाम गए हैं पैनलिस्क पैनल में जो नाम गए हैं उन नामों के अंदर जो प्रमुक नाम है एक तो हथीन के विधायक परवीन डागर दोसरा हथीन के पूर विधायक केर सिंग रावत और तीसरा नाम बताया जा रहा है जिला परिशद की जो च सिरियल वाइज ले ले परवीन डागर मनोज रावत और केहर सिंग रावत इन नामों पर गंभीर मन्थन है रावत पाल में आते हैं तो फिर केहर सिंग रावत या मनोज रावत और डागर पाल में आते हैं तो परवीन डागर अगर आपसे मैं प्रतला की विधान सभा की बात करूँ, तो प्रतला विधान सभा में भी भारती जंता पार्टी की टिकेट चाने वाले बहुत सारे लोग है, बेशुमार नाम है प्रतला विधान सभा की टिकेट चाने वालों में, लेकिन जिन नामों पर गंभीरता से मंथन है उन नामों में आप ले करके चलें तो टेक चंशर्मा यहां के पूर्व विधायक जिन्होंने 2014 में बसपा से विधायक बनके मनोर पार्ट वन की सरकार को समर्थन दिया और दूसरा नाम यहां पर आता है दीपक डागर जाट समाज से आते हैं हलाकि नाम यहां पर समाज का भी चलता है नैनपाल रावत यहां के विधायक हैं निर्दलिय विधायक चुने गए थे और निर्दलिय विधायक बन करके उन्होंने समर्थन दिया भारती जिनता पार्टी की सरकार को मनोर पार्ट 2 की सरकार में भी और नायप सिंग सेनी पर महर लग सकती है तो फिर वह यह वात आ जाएगी कि अगर गेर जाट से लेते हैं तो उनमें तरे क्षो चरवा और परावी пойд चमत कार क्या हो सकता है तो कॉंग्रेश कैंडीडेट थे हैं रगवीर सिंग देवतिया पृत्थ्तला करंद सिंग दलाल पलवल, चौधरी उदैभान होडल और मुहम्मद इजराइल हतीन और अगर भारती जंता पार्टी की नाम बात करूँ नाम मैंने आपको सारे गिनवाए लेकिन शॉर्ट लिस्ट करके मैं आपको दो-दो नाम बताता चलूँ प्रतला से टेक्चन शर्मा और दीपक डागर में से कोई अगर आगे चलें तो पलवल के अंदर दीपक मंगला और राजीव Ghatyaal अगर अगली सीट पर आएं होडल में तो होडल में हरंदर राम रतन और जग्दीश नयर और अगर हतीन में आएं तो हतीन में परवीन डागर और मनोज रावत या केर सिंग रावत कमेंट्स बॉक्स में आप जरूर बताएं कि आप हमारी बास से कितना सहमत हैं इस प्रकार के वीडियो अपडेट के लिए लगातार हमारे साथ जुड़े रहें देखते रहें देश रोजाना